नमस्कार पुन्य शुलो के लिवाई शो में गुन्नु जी धरे गए मगर फिर भी बच गए हैं असली सजा जो उनको मिलनी चाहिए थी उससे बच गए हैं लेकिन अब लग रहा है कि वक्त आ गया है जब धना सरदार उनके किये की सजा पा लेंगे जी हां देखे एक तो ये क कि देवी एहलिया ने बहुत जा सकती कर दी है मालवा के अंदर तो कर ही दी है साथ ही वो कहती है कि वाड़े को भी सुरक्षित करना होगा क्योंकि वाड़ा घर जो है आपका मन होता है और इनसान को अपनी शारिक शम्ता को बढ़ाने के लिए ताकत बढ़ाने के लिए आने वाले एक दो एपिसोड में ही धना सरदार गरफ्त में होंगे ऐसा लग रहा है और इतना ही नहीं सैनिक तो वाड़े में पहले भी हुआ करते थे मगरब देवी हैल अपने विश्वास पात्र जो सैनिक हैं जो उन्होंने टीम तियार की थी तुकोजी के माध्यम से उन सै को तैयार कर रही है उन सैनिकों को लगा रही है तो जाहर से बात है नए सैनिक होंगे विश्वास पातर सैनिक होंगे और फिर स्रक्षा भी कड़ी हो रही है और देवी लेनी कहा कि नक्षा देख रही है कि कहा सुरक्षा जादा है कहा कम है और जहां कम लगती है वहीं से निकाल रहे हैं गुनुजी धनासरदार को जब कि धनासरदार सब को जानते हैं वो भी दूसरे रास्ते से जा रहे थे लेकिन वो रोकते हैं और उस रास्ते से न मिल रहा है तो लेके भाग लूँ ठीक है भागने ही प्लैनिंग है मगर साथ में क्या है हट बड़ा हट है बहुत ज़्यादा अपने ही बेटे पर छिपकर वार करते हैं और वो भी चिलाते हैं पहले छिपे हुए थे फिर चिलाते हैं कि ओ चुरी निकाल करके जाहर से बात है मतलब वो अब पकड़े जाने वाले हैं उनके हाला तो उनको लग रहा है कि हाँ धनासरदार अब गडबड होने वाली है तो इसलिए वो बोख़ाया हुआ है और दोनों ही सूर्तों में लग रहा है कि धनासरदार को देखकर के धनासरदार अब जल्द ही गिरफ्त में और सजा भी पा जाएंगे कड़ी जों को मिलनी चाहिए थी